पुरानी पेंशन बहाली संयुक्त मोर्चा के माध्यम से ओपीएस पर लगातार मध्य प्रदेश में जंग तेज हो चली है। लगातार आंदोलन प्रदर्शन, धरना प्रदर्शन जारी है। पिछले दिनों जहां ब्लॉक स्तर पर ओपीएस की बहाली के लिए एक बड़ा आंदोलन किया गया था, उसके बाद आज जिला मुख्यालय में जिला स्तर पर सभी ब्लॉकों के अधिकारी कर्मचारी जो ओपीएस के समर्थन में वे लगातार आंदोलन कर रहे हैं। इन कर्मचारियों की क्या कुछ मांगे हैं और किस तरह से ये अपनी चुनौती दे रहे हैं ओपीएस बहाली को लेकर मध्य प्रदेश की सरकार को, आइए समझते हैं। क्या नाम आपका?
सर देवेंद्र तिवारी, प्रदेश महासचिव, पुरानी पेंशन बहाली संघ।
बताएंगे क्या अंतर है एनपीएस और ओपीएस में? सबसे पहले
देखिए, एनपीएस पुरानी पेंशन बहाली में क्या होता था, कर्मचारी जब रिटायर होता था तो उसको जितनी तनख्वाह आखिरी समय में मिलती थी उसकी आधी पेंशन उसको कर्मचारी को मिलती थी। समय समय पर सरकार जो होती थी उसको डीए मरते तक और उसके बाद उसकी पत्नी को, उसको परिवार को जो है आ, सरकार देती थी। लेकिन न्यू पेंशन में क्या है कि हमारे पैसे जो है हमसे दस परसेंट काट रही है सरकार और चौदह परसेंट ऐसे हमारे को लगभग मान लीजिए दस से बारह हज़ार रुपये हमारे खाते में जमा हो रहे हैं। लेकिन इस पैसे को सरकार जो है भारत सरकार का एनएसडीएल एक प्राइवेट कंपनी है जिसके शेयर में लगा रही है और जो शेयर में आखिरी में रिटायरमेंट में जो हमको पैसा प्राप्त होगा उसका 60 परसेंट हमको देगी और 40 परसेंट का हमको पेंशन देगी। तो ऐसे अभी हमारे जो साथी रिटायर हो रहे हैं लगभग किसी को 800, किसी को 1200, किसी को 700 रुपये पेंशन मिल रही है। अभी जो 50 साल का साथी है ये यदि 12 साल बाद रिटायर होगा तो मुश्किल से चार से पाँच हज़ार रुपये की उसे पेंशन प्राप्त होगी, जो उस समय के लिए बिल्कुल यानी कहना चाहिए नाम मात्र की होगी, ऊँट के मुँह में जीरा के बरोबर होगी। इसलिए हमारे प्रदेश के समस्त कर्मचारी चाहते हैं कि हमको पुरानी पेंशन मध्य प्रदेश सरकार और भारत सरकार यथावत दे, जैसे हमारे पुराने कर्मचारियों को मिलती थी। इसलिए मध्य प्रदेश शासन के माननीय मुख्यमंत्री, माननीय प्रधानमंत्री साहब से हम निवेदन करेंगे कि मध्य प्रदेश के समस्त कर्मचारियों को पुरानी पेंशन का लाभ सरकार दे। यदि आज आंदोलन के बाद भी सरकार नहीं जागती है तो हम तीन तारीख को लगभग सात लाख कर्मचारी भोपाल भरेंगे और जबरदस्त आंदोलन होगा। यदि किसी भी प्रकार की अनहोनी होती है तो इसके लिए शासन प्रशासन जिम्मेदार होगा।
जिस तरह से आंदोलन चल रहे हैं, धरना प्रदर्शन चल रहे हैं, लगातार आप लोग ज्ञापन दे रहे हैं, मेमोरेंडम पेश कर रहे हैं, लेकिन सरकार की ओर से अभी तक कोई मैसेज या इस तरह के समर्थन वाली बातें नहीं आ रही है। कुछ राज्यों में ज़रूर लागू हुआ है। ऐसे में आप लोगों की जो स्ट्रेटजी है, सुन तो लिया मैंने कि तीन तारीख को एक बड़ा आंदोलन होगा, लेकिन किस तरह से आप लोगों की रणनीति होगी आगे?
देखो, हमारा तेईस तारीख को ब्लॉक स्तर पे कार्यक्रम हुआ है ज्ञापन का, जिसके परिणाम स्वरूप दबाव स्वरूप माननीय शिवराज सिंह चौहान जी और पूरा मंत्रिमंडल पचमढ़ी में आज बैठक ले रहा है। कर्मचारियों की विशेष समस्याओं को लेके हमने उनके ट्विटर पे देखा कि आठ घंटे कंटिन्यू पूरे मंत्रिमंडल बैठक ले रहा है। हमारा जो पुरानी पेंशन का मुद्दा अब इतना उग्र हो चुका है और समस्त विभाग के कर्मचारियों का एक जो महत्वपूर्ण मुद्दा बना है, उस मुद्दे के साथ अब मध्य प्रदेश शासन के मुख्यमंत्री अन्य मुद्दे पे भी विचार कर रहे हैं, किंतु अभी यह जो मुद्दा केंद्र शासन ने राज्य शासन पे थोपा था, इसीलिए जब तक केंद्र से हरी झंडी नहीं मिलती माननीय शिवराज सिंह चौहान जी कुछ नहीं करेंगे। इसीलिए हम ये जो चरणबद्ध आंदोलन दूसरी, दूसरा चरण का आंदोलन हमारा कलेक्टर महोदय को ज्ञापन दिए, माननीय मुख्यमंत्री जी का ध्यान आकर्षित कर रहे हैं। और अब भी अगर माननीय मुख्यमंत्री जी के तरफ से कोई कर्मचारियों के प्रति निर्णय नहीं लेते हैं तो तीन तारीख को तो भोपाल में, आ, तीन अप्रैल को हम भोपाल जाएंगे और नहीं होता है तो अनिश्चितकालीन जैसे कदम हम उठाएंगे।
रितेश गेड़ाम जी, आप बताएंगे, लगता है कि सरकार इस निष्कर्ष पर, निष्कर्ष पर पहुंचेगी? जिस तरह से चार राज्य हम देख रहे हैं, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, हिमाचल है और राजस्थान है, यहाँ पर लगभग लगभग घोषणाएं हो चुकी है, बाकी के राज्यों में वहाँ की सरकारें अभी भी टाल मटोल कर रही है, क्या लगता है?
आ, मैं तो आशावादी हूँ और मुझे लगता है कि यहाँ की मध्य प्रदेश सरकार करेगी, लेकिन जल्दी नहीं करेगी। ऐसा दूसरी सरकारों का जो स्वविवेक था, कर्मचारी हितैषी जो सरकार है, जिन्होंने विधानसभा के पटल में अपनी बात रखे हैं, तो वैसी हम मांग कर रहे हैं कि आप भी यहाँ के विधानसभा के पटल में अपनी बात रखिए। अच्छा, दूसरी बात मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि यदि जैसे विगत समय में हमने समर्थन मांगा था हमारे जनप्रतिनिधियों से, मध्य प्रदेश विधानसभा की संख्या दो सौ तीस है, जिसमें लगभग एक सौ अस्सी विधायकों के समर्थन पत्र हमको प्राप्त हुए थे, लेकिन जब मान लो विधानसभा की जब बात आई तो उनके मुंह वहाँ पर चुप हो गए हैं, वहाँ पर एक शब्द नहीं कह पाए हैं। आज, आज हम जो मांग कर रहे हैं, हम अपने सभी प्रदेश के जनप्रतिनिधियों से कि हमारे हक और हिस्से की बात आप वहाँ पर कीजिए। आप हमारे जनप्रतिनिधि हैं, आप हमारा प्रतिनिधित्व करते हैं, और जो हमारे पड़ोसी जो राज्य हैं जिस प्रकार से कर्मचारी हितैषी नीति लागू कर रहे हैं, आप भी उसी को लागू कीजिए तो ठीक है, अन्यथा समय बड़ा बलवान है और कर्मचारी जो है अपने ऊपर किसी का उधार नहीं रखता।
और आगे महिलाएं किस तरह से इस संगठन के माध्यम से जो Demand उनकी चल रही है सरकार से, उसको आगे बढ़ाने का काम करेगी?
देखिए, फिफ्टी परसेंट के साथ में महिलाएं भागीदारी ले रही है अभी, और जब तक पुरानी पेंशन स्कीम लागू नहीं होती हम लोग लेते रहेंगे और पुरा-, पुरानी पेंशन लागू करवा के ही रहेंगे।
क्या लगता है आपको जिस तरह से सरकार अभी तक इसके ऊपर ध्यान नहीं दे रही है, खासकर मध्य प्रदेश में, ऐसी स्थिति में सरकार आप लोगों के आंदोलन से इस पर निर्णय लेगी जल्द ही, क्या उम्मीद कर रहे हैं आप लोग?
मुझे तो, तो लग रहा है कि आज के आंदोलन से दबाव बन सकता है, और अगर नहीं बनेगा तो तीन तारीख को हम लोग भोपाल जा ही रहे हैं और उसके बाद भी हम आंदोलन करते रहेंगे।
मैं मध्य प्रदेश वन कर्मचारी संघ जिला Balaghat का स्थायी कर्मी प्रकोष्ठ का जिलाध्यक्ष अरविंद सिंह बैस।
मैं ये बताना चाहता हूँ कि हम लोग 20 वर्षों से नियमितीकरण की मांग कर रहे थे, वो तो सरकार ने पूरी नहीं की और जो पेंशन का प्रावधान था वो भी 2005 से समाप्त कर दिया। हम ये चाहते हैं कि जो तहसील और जिला स्तर पे हमने जो चरणबद्ध आंदोलन किया है उसका एक बृहद रूप साढ़े छः लाख कर्मचारियों का प्रदेश स्तर पे दिखाई देगा, वो आने वाली तीन अप्रैल को। हम चाहते हैं कि मध्य प्रदेश सरकार हमारी बात को तहसील और जिला स्तर पर सुन ले ताकि हमें भोपाल जाने की ज़रूरत ना पड़े। मैं अपेक्षा करता हूं कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अगर संवेदनशील हैं तो वो परिचय दें, क्योंकि राजस्थान की सरकार ने, छत्तीसगढ़ की सरकार ने और हमारे झारखंड की सरकार से हेमंत सोरेन की सरकार ने, साथ ही साथ हमारे जो दिल्ली के मुख्यमंत्री, पंजाब के मुख्यमंत्री ने संविदा शब्द को खत्म करते हुए पूर्ण वेतन उन्हें दिया है। ऐसा जनहितैषी निर्णय ले ताकि हम उनका सम्मान करें और हम सब कर्मचारियों के जनहित में एक ठोस निर्णय लें। इसी आशा और अपेक्षा के साथ मैं उम्मीद करता हूं कि हमें प्रदेश स्तर पे अपनी आवाज़ को बुलंद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और ये जो हमारा चरणबद्ध आंदोलन है पुरानी पेंशन बहाली को लेकर, ये तहसील और जिला स्तर पे समाप्त उसी हद में होगा, उसी स्थिति में होगा जब सरकार पुरानी पेंशन बहाली का आदेश देगी। जय हिंद, जय भारत।
देखो, मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री जो शिवराज सिंह चौहान जो है वो निश्चित रूप से संवेदनशील मुख्यमंत्री के श्रेणी में आते हैं और आज के आंदोलन से कहने चाहिए ये मैसेज पूरे मध्य प्रदेश में गया है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री निश्चित रूप से कहने चाहिए पुरानी पेंशन बहाल करने पे निर्णय लेंगे। यदि वो निर्णय नहीं लेते हैं तो निश्चित रूप से कहने चाहिए जो तीन तारीख का जो आंदोलन है वो भोपाल में साढ़े छः लाख कर्मचारी कहने चाहिए वहाँ कूच करेंगे और सरकार को कहने चाहिए निश्चित रूप से वहाँ पर आ, उस आंदोलन को संभालना मुश्किल होगा।
तो ओपीएस की मांग जो है कर्मचारियों की मध्य प्रदेश में जायज है। आज का आंदोलन तो एक ट्रेलर था, तीन अप्रैल का जो आंदोलन होगा ये एक बड़ा पिक्चर होगी जिसके माध्यम से सरकार पर दबाव बनाया जाएगा। जिस तरह से बाकी के चार राज्यों में घोषणा हुई है कि ओपीएस को वो लागू करेंगे, मध्य प्रदेश में फिलहाल इस पर अभी तक सरकार अड़ी हुई है। हालांकि कर्मचारी भी कम नहीं है, पूरे दमखम के साथ लगातार जिले में प्रदेश में आंदोलन तेज कर चुके हैं। देखना यह होगा कि तीन अप्रैल का जो एक बड़ा आंदोलन ओपीएस की मांग को लेकर भोपाल में होने जा रहा है, उससे क्या कुछ नतीजा निकल कर सामने आता है। Balaghat News के लिए Yamlesh Vanjari.